हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE Academy Chhindwara. आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे स्टूडेंट्स PNST 2023 से रिलेटेड एग्जाम की जानकारी और साथ ही साथ में स्टूडेंट्स हम आपसे बताने वाले हैं इस वीडियो में कि DME क्या होता है और DHS क्या होता है। तो बहुत सारे बच्चों को पता होगा जो लोग ऑलरेडी जानते हैं, DME स्टूडेंट्स उन कॉलेज को कहा जाता है जिसमें स्टूडेंट्स आप लोगों को कॉलेज मिलने के बाद में जब आपकी ट्रेनिंग चलती है तो वो मेडिकल एजुकेशन में होता है, मतलब मेडिकल कॉलेज में होती है। हर ज़िले में मेडिकल कॉलेज होते हैं। आप लोगों की जो ट्रेनिंग होती है, आप लोगों को जो ट्रेनिंग पीरियड पर पहुंचाया जाता है वो मेडिकल कॉलेज में पहुंचाया जाता है। और स्टूडेंट्स DHS में जो होते हैं आप लोगों को, ठीक है, डायरेक्टरेट्स ऑफ हेल्थ सर्विस जिसे कहा जाता है, इसमें स्टूडेंट्स आप लोगों को गवर्नमेंट हॉस्पिटल वगैरह हो गए, ऐसी जगह पर पहुंचाया जाता है। और इन लोगों की स्टूडेंट्स जो होती है वो एक जिला स्वास्थ्य समिति होती है, इसके अंतर्गत आप लोगों को ट्रेनिंग मिलती है। तो आप लोगों ने देखा होगा स्टूडेंट्स की जो मेडिकल कॉलेज होते हैं वहाँ पर जितने भी चेकअप वगैरह होते हैं तो वहाँ पर जो नर्सें काम करती हैं वो आप लोगों की PNST के थ्रू स्टूडेंट जो ट्रेनिंग के लिए आती हैं वो लड़कियां आप लोगों को वहाँ देखने के लिए मिलती है। तो उसे स्टूडेंट्स हम लोग DME कहते हैं। तो PNST में स्टूडेंट्स आप लोगों को दोनों कॉलेज देखने को मिल जाते हैं, DME और DHS कॉलेज मिल जाते हैं। तो अभी फिलहाल स्टूडेंट्स आपकी जो है DME कॉलेज है जिनकी टोटल सीटें 810 हैं, जिनके लिए स्टूडेंट्स आपका PNST का एग्जाम कंडक्ट होता है। तो स्टूडेंट्स उसमें DHS के कॉलेज यदि मिल जाते हैं तो स्टूडेंट्स वो फिर आपके जो है 9 कॉलेज हो जाते हैं, जिसमें स्टूडेंट्स आप लोगों की 560 सीटें ये अलग से बढ़ जाती है। अभी फिलहाल स्टूडेंट्स आप लोगों का जो कॉलेज आपको मिलेगा वो केवल DME के बेस पर ही आपको मिलेगा, दोनों में कोई फर्क नहीं है स्टूडेंट्स। आप लोगों को यदि DME से कॉलेज मिलता तो भी कोई दिक्कत नहीं, DHS से कॉलेज मिलता तो भी कोई दिक्कत नहीं है। DME में बस ये फर्क है स्टूडेंट्स कि आपको थोड़ी सी फीस जो है वो ज़्यादा लगती है। मतलब यदि मान के चलो यहाँ पर आपको क्या है दस हज़ार रुपये सालाना खर्च आता है तो स्टूडेंट्स आप लोगों को यहाँ पर जो है वो पाँच हज़ार सालाना खर्च आएगा। थोड़ी बहुत यहाँ पर क्या है खर्च का थोड़ा सा अंतर हो जाता है फीस का। हालांकि स्टूडेंट्स आप लोगों को बता दें स्टूडेंट्स इसमें आपको स्कॉलरशिप भी मिलती है, तो आप लोगों को ज़्यादा कोई टेंशन नहीं होती है। यदि स्टूडेंट्स आप PNST के फॉर्म को फिल करेंगे तो आप लोगों का स्टूडेंट्स बायोलॉजी सब्जेक्ट होना चाहिए और केवल लड़कियां ही PNST के एग्जाम को देती हैं, लड़के PNST के एग्जाम को नहीं देते हैं। तो जनरल वाली लड़कियां इस फॉर्म को भरेंगी तो उन्हें चार सौ रुपये लगेगा फॉर्म भरने के लिए। S T, S C, O B C वाली लड़कियां यदि इस फॉर्म को भरेंगी तो उन्हें फॉर्म की फीस जो है वो दो सौ रुपये लगेगी। अब कौन कौन से कॉलेज स्टूडेंट्स आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, तो स्टूडेंट्स ये सारे कॉलेज जो है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। डायरेक्टरेट्स ऑफ मेडिकल एजुकेशन यहाँ पर लिखा हुआ है स्टूडेंट्स, तो मतलब ये जो सारे कॉलेज हैं आपके क्या उनसे कॉलेज हैं, DME कॉलेज हैं। जी हाँ स्टूडेंट्स, टोटल आपको DME कॉलेज PNST में देखने के लिए मिल जाएंगे। तो स्टूडेंट्स आप लोगों को पहला कॉलेज जो है वो गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज इंदौर मिलेगा, दूसरा स्टूडेंट्स आप लोगों को भोपाल मिलेगा, तीसरा जबलपुर मिलेगा, चौथा ग्वालियर का है, पांचवा रीवा का है और छठवां स्टूडेंट्स आप लोगों का सागर का है। टोटल 810 सीटें स्टूडेंट्स इन कॉलेज में आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएंगी। तो स्टूडेंट्स ये है PNST के आपके DME college. DHS college students इसमें ऐड नहीं है, जैसे यदि ऐड होते हैं तो आपको उसका भी एक वीडियो अपलोड कर दी जाएंगे कि उसमें कौन कौन से कॉलेज आपको देखने को मिल जाएंगे। तो यदि आप लोग PNST exam क्रैक करते हैं तो आप लोगों को इन्हीं कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। जो भी आपकी रैंक है, सबसे ज़्यादा अच्छी रैंक है तो आपको इंदौर, भोपाल मिल जाएंगे। थोड़ी कम रैंक है तो स्टूडेंट्स आप लोगों को जबलपुर, ग्वालियर जैसे कॉलेज मिल जाएंगे। थोड़ी और कम रैंक है तो आपको रीवा है, सागर है, ऐसे आपको कॉलेज मिल जाएंगे। लेकिन आपको PNST की टोटल जो है वो 810 सीटें हैं, तो आपकी यदि 1000 या 1200 के आसपास में यदि ओवरऑल रैंक है तो आपका आसानी से सिलेक्शन यहाँ पर हो जाएगा। अब syllabus की बात कर लेते हैं तो स्टूडेंट्स टोटल जो आपका पेपर है वो 150 नंबर का होगा, 150 मार्क्स का होगा। और स्टूडेंट्स 150 मार्क्स का जो पेपर होगा वो आपका ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन पेपर नहीं होते हैं। तो कंप्यूटर पर बैठकर आपको, ठीक है, तीन घंटे स्टूडेंट्स पेपर देना होगा। तो तीन घंटे का जो पेपर होगा ऑनलाइन होगा, तो आप लोग कंप्यूटर थोड़ा बहुत चलाना सीख जाएं, क्योंकि आपको पेपर जो है वो कंप्यूटर पर ही बैठकर देना होगा। हालांकि पेपर जो है आपका टोटल जो है वो एमसीक्यूज होता है, मतलब आपको सिर्फ क्या करना है, क्वेश्चन पढ़ना है और टिक लगाना है। लेकिन यदि आप तैयारी करोगे, कोचिंग आपने किए हैं तो ही आपका एग्जाम निकलेगा, वैसे ही आपका नॉर्मली एग्जाम नहीं निकलेगा, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ प्लस उसका एडवांस जो है आपको वो, ठीक है, सब्जेक्ट पूछे जाते हैं। तो फिजिक्स आप लोगों को थर्टी क्वेश्चन आएंगे थर्टी मार्क्स के लिए, केमिस्ट्री के थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के लिए, बॉटनी के थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के लिए, जूलॉजी आपसे आएगी थर्टी क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के लिए, और जनरल इंग्लिश आएगी स्टूडेंट्स आप लोगों से थर्टी क्वेश्चन। मतलब आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और ये हो गया स्टूडेंट्स आप लोगों का बायो। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और प्लस आपको इंग्लिश आएगा। तो टोटल इस तरीके से आपको 150 क्वेश्चन आएंगे 150 नंबर के लिए। एक क्वेश्चन एक नंबर के लिए होगा, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। आप पूरे 150 में से 150 क्वेश्चन अटेंड करके आ सकते हैं। यदि स्टूडेंट्स हम यहाँ पर बात करें आप लोगों से कि कितना लगभग कट ऑफ जा सकता है, तो स्टूडेंट्स जनरल वालों की यदि हम बात करें लड़कियों की, क्योंकि लड़कियां ही पेपर देती हैं, तो यदि स्टूडेंट्स आप जनरल की लड़कियां हैं तो स्टूडेंट्स यदि आप लोग यहाँ पर जो है 85 प्लस यदि नंबर लेकर आती हैं तो आप यहाँ पर काउंसलिंग करा सकती हैं, सिलेक्शन होने के चांसेस आपके बनेंगे। एस टी एस सी वालों की यदि हम बात करें स्टूडेंट्स, तो अब यदि आप यहाँ पर 60 ठीक है 8 के आसपास यदि नंबर लेकर आते हैं तो आप यहाँ पर सेफ जोन में स्टूडेंट्स। और यदि ओबीसी की लड़कियों की यदि हम बात करें स्टूडेंट्स, यदि यहाँ पर आप 75 प्लस यदि हैं तो आप यहाँ पर सेफ जोन में हैं, आप काउंसलिंग करवा सकते हैं, सिलेक्शन होने के चांसेस आपके आसानी से बन जाएंगे। तो ये आपके कट ऑफ भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स हम यहाँ पर बता दें आपको, तो स्टूडेंट्स आपको सालाना जो खर्च है आप देख सकते हैं, आपकी शुल्क हो गई, कंप्यूटर शुल्क हो गई, कौशल मनी, ऐसी ट्रांसपोर्ट फीस मिला के आपको अट्ठाईस हज़ार रुपये स्टूडेंट सालाना जो है कॉलेज का खर्च आ जाएगा। और चार साल का आपका ये, ठीक है, कोर्स है। तो टोटल फी सीट जो है 810 है और 810 बच्चों का जो सिलेक्शन होगा, एक बच्चों की फीस आपको अट्ठाईस हज़ार रुपये सालाना लगेगी। अब स्टूडेंट्स जो कोर्स है आप लोगों का चार साल का है, मतलब आपका अट्ठाईस हज़ार, ठीक है, मल्टीप्लाई बाय आप क्या कर सकते हो, चार कर सकते हो। लेकिन इसमें खास बात यह भी है स्टूडेंट्स आप लोगों के लिए, ठीक है, कि हर महीने आप लोगों को पैंतीस सौ रुपये ठीक है, हर महीने आप लोगों को यहाँ पर क्या मिलेगा, स्टाइफंड मिलेगा, मतलब आप लोगों को, ठीक है, यहाँ पर स्कॉलरशिप मिलेगी। S T, S C, O B C सामान्य वर्ग की सभी लड़कियों को यहाँ पर साढ़े तीन हजार रुपये चार वर्षों तक दिया जाएगा छात्राओं को प्रति माह। हर महीने आप लोगों को जब तक आप पढ़ेंगे तो स्टूडेंट्स आप लोग देख लीजिए साढ़े तीन हजार रुपये मल्टीप्लाई यदि आप बारह करेंगे तो आपको, ठीक है, जितना आप पढ़ रहे हैं उससे जितना आपको अट्ठाईस हज़ार रुपये सालाना जो लग रहा है उससे ज़्यादा ही आपको स्कॉलरशिप मिल रही है। तो आपकी फ्री में जो है वो PNST की तैयारी हो जाएगी। शुरुआत में आप लोगों को जो कॉलेज की फीस है वो जमा करना पड़ेगा, बाद में आपको स्कॉलरशिप के रूप में वो सारी की सारी फीस जो है वो आपको वापस मिल जाएगी। तो स्टूडेंट्स ये आपकी सारी जानकारी थी। यदि आप PNST 2023 की तैयारी करना चाहते हैं और आप SCIENCE ZONE Academy के माध्यम से घर बैठे बैठे तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि स्टूडेंट्स आपका जो पेपर है 2023 का वो स्टूडेंट्स जून से जुलाई के मंथ में आप लोगों का पेपर कंडक्ट करा लिया जाएगा। यदि आप तैयारी करना चाहते हैं ऑनलाइन कोचिंग तो स्टूडेंट्स इसमें आपको तीन घंटे की लाइव क्लासेस प्लस पूरा कोर्स एचडी क्वालिटी में रिकॉर्डेड, कोचिंग के नोट्स, कोचिंग के बुक्स, प्रैक्टिस है, test series, model question paper, हर संडे टू संडे आपके लाइव टेस्ट, पूरा एचडी क्वालिटी में आपको एक ही बार में PNST का कोर्स रिकॉर्डेड भी दे दिया जाता है, जिसे आप घर में कभी भी लगा के देख सकते हैं। तीन घंटे की लाइव क्लासेस में स्टूडेंट्स आप लोगों को फुल कोर्स करा के दिया जाता है, प्लस डाउट सेशन क्लासेस रहती हैं और बहुत ही कम फीस के साथ में। फीस भी आपको स्टूडेंट्स इंस्टॉलमेंट में देना है। तो यदि आप कोचिंग करना चाहते हैं स्टूडेंट्स तो आप जरूर SCIENCE ZONE Academy के माध्यम से ऑनलाइन कोचिंग कर सकते हैं। सर्वाधिक सिलेक्शन भी स्टूडेंट्स हर बार SCIENCE ZONE Academy के माध्यम से ही PNST exam में हो रहे हैं। यदि आप कोचिंग करना चाहते हैं स्टूडेंट्स तो आप जरूर कांटेक्ट कीजिएगा मेरे मोबाइल नंबर nine four zero seven three eight four zero four two पर। मिलेंगे फिर ऐसी अन अपडेट के साथ में, तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day.